तो दोस्तों, आप जो स्क्रीन पर कविता देख रहे हैं, इस कविता के ज़रिए मैं आप लोग को english लिखना सिखाऊंगा, ठीक है ना। जैसे कि आप लोग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे व्हाट्सएप हो गया, अदर कोई भी प्लेटफॉर्म जहाँ पे आप लोग चैटिंग करते हैं english में, जिस तरह का english वहाँ पे लिखते हैं, तो उस तरह का english कैसे लिखते हैं ये सीखना है तो इस वीडियो को आप कंप्लीट ज़रूर देखें, क्योंकि मैं एक स्टोरी की मदद से, एक कविता की मदद से मैं आपको लिखना सिखाना चाहता हूँ, ठीक है ना। तो इस वीडियो को आप कंप्लीट ज़रूर देखें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले क्या लिखा है, अम्मा। अम्मा कैसे लिखेंगे, ए डबल एम ए, ठीक है ना। अम्मा ऐसे लिखते हैं। तो कैसे लिखेंगे अम्मा, ए डबल एम ए, अम्मा, ठीक है। करती कितना काम, करती के क के लिए के लिखा, फिर ए आर कर टी। अब यहाँ पे बड़ी ई की मात्रा लगा हुआ है तो इसके लिए हम डबल ई भी लिखते हैं या फिर आई भी लिखते हैं, अपना मन है, ठीक है ना। तो K A R T double E भी लिखेंगे और आई भी लिख सकते हैं। तो मैं आई लिख देता हूँ, हालांकि डबल ई भी लिख सकते हैं, but K A R T I करती, ठीक है ना। अम्मा करती कितना काम, के आई छोटी की मात्रा के लिए आई लिखते हैं, के आई त के लिए टी लिखते हैं, एन ए कितना। अब यहाँ पे ये बात है कि सर त और नौ के बीच में तो कोई मात्रा नहीं है, तो फिर आपने ए क्यों नहीं लगाया। देखिए सर, कित यानी कि त का साउंड पूरा नहीं आ रहा है, जैसे न में आकार का साउंड आ रहा है क, ठीक है ना, तो के ए लिखते हैं, बट यहाँ पे के I T N A, तो त आधा बोल रहे हैं हम, आधा तो बोल रहे हैं, कितना बहुत कम उच्चारण लग रहा है इसमें कित बोलने में, तो इसलिए हम वहाँ पे ए का प्रयोग नहीं करेंगे, के I T N A लिख देंगे सीधा, कितना काम, ठीक है ना। तो यहाँ पे के से क, आकार के लिए ए और म के लिए एम, कितना काम, ठीक है। चाहे सुबह हो चाहे शाम, चाहे च के लिए सी एच लिखते हैं, आकार आकार लगा हुआ है तो इसके लिए ए लिखेंगे, चा ह के लिए एच लिखेंगे और ई लिखेंगे एकार के लिए। चाहे सुबह, एस यू छोटी यू की मात्रा के लिए यू, सुबह S U B A H सुबह। अब यहाँ पे देखिए ए मैंने क्यों लगाया, क्योंकि ब, ठीक ब तो अ का उच्चारण आ रहा है, ब पूरा ब अ ह, ठीक है ना। सुबह हो, एच ओ से हो, चाहे C H A H E चाहे शाम, एस एच ए एम, ठीक है ना। चाहे सुबह हो चाहे शाम, ओके। कुछ ना करती ही रहती, कुछ ना करती ही रहती, कुछ ना कुछ करती ही रहती, सॉरी कुछ ना कुछ करती ही रहती। तो क के लिए के, छोटी यू की मात्रा के लिए यू, छ के लिए सर सी डबल एच, कुछ ना कुछ ना, एन ए भी लिख सकते हैं ना, कुछ ना कुछ, के you C double H, कुछ ना कुछ करती, के ए आर टी आई करती ही, एच एच डबल ई ही कुछ ना कुछ करती ही रहती, आर ए एच टी आई कुछ ना कुछ करती ही रहती, सारे घर का बोझा सहती, एस ए र के लिए आर, एक आर के लिए ए, सारे घर, जी एच ए आर घर का, के ए से हो जाएगा का, घर का बोझा, ब के लिए क्या लिखते हैं बी, ओकार के लिए ओ और झ के लिए जे एच, ठीक है ना, बी ओ जे एच ए बोझा सहती, एस ए एच टी आई सहती, ठीक है ना, सारे घर का बोझा सहती। आगे लिखा है नहीं उसे मिलता आराम, ठीक है ना, नहीं किसे लिखेंगे एन ए एच आई, नहीं उसे यू एस यू एस ई उसे मिलता एम I L T A मिलता आराम, double A R A M आराम, नहीं मिल उसे मिलता आराम, अम्मा करती कितना काम, ए डबल एम ए अम्मा करती, के ए आर टी आई अम्मा करती कितना, के I T N A कितना काम, ठीक है, अम्मा करती कितना काम, हम भी थोड़ा काम करेंगे। अब हम ह के लिए लिखेंगे एच ए की मात्रा यहाँ के लिए एच ए एम हम भी, बी एच आई भी थोड़ा, टी एच ओ इस र के लिए डी का प्रयोग करते हैं, टी एच ओ डी ए थोड़ा काम, के ए एम काम करेंगे, करेंगे के आर ई एन जी ई करेंगे, हम भी थोड़ा काम करेंगे, अम्मा जी की मदद करेंगे, ठीक है ना, ए डबल एम ए अम्मा जी, या जे डबल ए भी लिख सकते हैं, जे आई भी, तो जे डबल ई लिखेंगे, अम्मा जी की की मदद, एम ए डी ए डी अम्मा जी की मदद, के आर ई एन जी ई अम्मा जी की मदद करेंगे, तब होंगे सब काम तमाम। तब कैसे लिखेंगे टी ए बी तब होंगे, एच ओ एन जी ई होंगे सब, एस ए बी सब काम, के ए एम काम तमाम, टी एम ए एम यहाँ पे ए लिख सकते हैं, ठीक है ना, तमाम, ठीक है, तमाम, यहाँ पे एम है, टी ए एम ए एम, ठीक है ना, तमाम मिलेगा होगा, ठीक है ना।
तमाम मिलेगा, M I L E G A मिलेगा, ए डबल एम ए अम्मा को आराम, double A R A M आराम, ठीक है। तो कैसा लगा वीडियो? तो हम इस तरीके से हिंदी को इंग्लिश में लिखते हैं, ठीक है ना। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक तो बनता है और अपने दोस्तों से शेयर ज़रूर करें। और हाँ, हमारे इस चैनल पे पहले दफ़ा आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह का वीडियो आपको कंटिन्यू मिलता रहेगा। मिलेंगे फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, love you all, thank you so much. इस तरह के मैंने कई सारे वीडियो बना रखे हैं, अगर आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो उस वीडियो को भी ज़रूर देखें और दोस्तों शेयर ज़रूर करें, ठीक है ना। कि व्यूज़ का बहुत कम ही आ रहा है, ठीक है ना। वीडियो बनाने में थोड़ी मेहनत तो लगती है, अगर आपका साथ ना मिला तो ऐसे में कुछ नहीं होगा, ठीक है ना। स्मार्ट बोर्ड ले सकूँ, ठीक है ना, जब होएगा तो ले लेंगे, फिर स्मार्ट बोर्ड पे ही पढ़ेंगे, ठीक है ना। तो ओके दोस्तों, मिलेंगे फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, love you all, thank you so much.